छत्तीसगढ़ के सभी स्टूडेंट को बताना चाहता हूँ इस वक्त की सबसे बड़ी भर्ती के बारे में, अपडेट्स के बारे में। छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल रायपुर cg vyapam के द्वारा छत्तीसगढ़ में सहायक पशु चिकित्सा क्षेत्र अधिकारी भर्ती परीक्षा 2023 जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 150 पदों के लिए, 150 पदों के लिए जो है कुल 11,000 कैंडिडेट्स है, 11,000 स्टूडेंट जो है 150 पोस्ट जो सहायक पशु चिकित्सा क्षेत्र अधिकारी भर्ती परीक्षा जो है निकल कर आया है, इसके लिए जो है एग्ज़ाम देंगे। तो आखिरकार डेढ़ सौ पोस्ट, डेढ़ सौ पोस्ट है और उसमें 11,000 कैंडिडेट्स हैं। और इसके लिए आवेदन प्रक्रिया की बात करें तो जिनका बीएससी एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट थे, एग्रीकल्चर में कृषि में जिनका डिप्लोमा था, डिग्री था, वही स्टूडेंट इसके लिए आवेदन किया। तो डेढ़ सौ पोस्ट में ग्यारह हज़ार कैंडिडेट्स हैं, तो आखिरकार किसका सिलेक्शन जो है हो पाएगा, कटअप का क्राइटेरिया क्या होगा, कैटेगरी वाइज पूरा कटअप का पूरा लिस्ट बताऊंगा। General, OBC, SC, ST student का जो है सिलेक्शन जो है किस तरह से हो पाएगा, कितने क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं। देखिए काफ़ी स्टूडेंट इस चीज़ में सबसे बड़ी गलती कर देते हैं कि वो सभी क्वेश्चंस को टिक कर देते हैं। जी हाँ, नहीं, बिल्कुल आपको ऐसा नहीं करना है, आपको सभी क्वेश्चंस को टिक नहीं करना। जिस क्वेश्चंस का आंसर आपको पता नहीं है उस क्वेश्चंस को आपको जो है टिक बिल्कुल भी नहीं करना, जब तक कि आपको एग्जैक्ट अगर परफेक्ट है उस क्वेश्चन का आंसर पता ना हो तब तक। इसलिए अच्छे से मेहनत करना जरूरी है, अच्छे से काम करना जरूरी है। और जितना ज़्यादा आप अच्छे से मेहनत करोगे, अच्छे से वर्क करोगे, उतने ही ज़्यादा आपके लिए अच्छा होगा, उतने ही ज़्यादा आपके लिए जो है बेहतर होगा, आपके लिए जो है बेनिफिट्स होगा। और सभी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करता है, हर एक चीज़ें आपके काम के ऊपर, आपके मेहनत के ऊपर, आपके हार्ड वर्क के ऊपर ही डिपेंड करता है। इसलिए अच्छे से मेहनत करना ज़रूरी है, काम करना ज़रूरी है। और काम किए बगैर जो है परिणाम के बारे में सोचो मत, अगर आप काम कर रहे हो तभी सोचो। और डेढ़ सौ पोस्ट है, अब काफ़ी स्टूडेंट्स को ये लगेगा कि यार डेढ़ सौ पोस्ट है बस है, कम पोस्ट है, ग्यारह हज़ार कैंडिडेट्स है तो कहाँ से सर्वाइव कर पाएंगे। आप अच्छे से मेहनत तो कीजिए, तैयारी तो कीजिए, उसके बाद अगर सिलेक्शंस नहीं होगा ना तब बोलना। और एग्ज़ाम्स की अगर हम बात करें, सहायक पशु चिकित्सा क्षेत्र अधिकारी भर्ती परीक्षा, तो इसका एग्ज़ाम जो है सत्रह जून को होने वाला है। तो जितने क्वेश्चंस मैं आपको बोलूँ उतने ही क्वेश्चन टिक कीजिए, जिससे कि आपका सिलेक्शन जो है हो जाएगा। और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस को सॉल्व करने से कोई मतलब नहीं है, अगर गलत हो जाता है तो आपका ही लॉस होगा। और एक चीज़ बोलना चाहता हूँ, अगर आप आज अगर मेहनत नहीं करेंगे ना तो आने वाले समय में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होगा, क्योंकि समय जो होता है ना वो आपके रेत की किरणों की तरह होता है। समय जो है कब निकल जाता है आपको एहसास ही नहीं होता, आपको पता ही नहीं चलता। आपको लगता है कि हमारे पास जो है बहुत ही ज़्यादा समय है, लेकिन ये जब समय निकलता है ना तब उसके बाद हम सोचते हैं, हम सोचते हैं कि काश काश हमने पहले पढ़ाई कर लिया होता, काश हमने वर्क कर लिया होता, पहले से असाइनमेंट को कंप्लीट कर लिया होता। और उसके बाद ना सिर्फ अफसोस रह जाता, अफसोस अफसोस और अफसोस के अलावा हमारे पास जो है कुछ भी नहीं बदलता।
और इसलिए आपके पास जो समय है उसके महत्व को, उसके इम्पोर्टेंस को समझो। ज़िंदगी आपकी उसी चीज़ का इम्तिहान लेती है जो तुम्हारे अंदर मौजूद है। इसलिए अच्छे से मेहनत करो, प्रिपरेशंस पर वर्क करो, हार्ड वर्क करो और बिना रुके बस मेहनत करते जाओ और ज़िंदगी में कभी भी गिव अप मत करना। गिव अप करोगे तो आगे बिल्कुल भी नहीं बढ़ पाओगे। ज़िंदगी क्या है, हर एक मोड़ पर आपको ज़िंदगी जो है सिखाती है और गिव अप बिल्कुल भी मत करो। आज भले ही सक्सेस आपको ना मिले, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपको आने वाले समय में कामयाबी नहीं मिलेगी। आने वाले समय में आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी अगर आप गिव अप नहीं करेंगे तो। और अगर आप गिव अप कर देंगे तो मैं आपसे बोलना चाहता हूँ कि शायद आपको ज़िंदगी में आगे कामयाबी मिले या ना मिले, इसकी कोई गारंटी नहीं है। और कोई भी चीज़ में, किसी भी प्रोफेशंस में सिर्फ आज मेहनत करोगे तो तुरंत कामयाबी थोड़ी ना मिल जाएगी, तुरंत आपकी ज़िंदगी बेहतर थोड़ी ना हो जाएगा। उस कामयाबी के लिए, उसके लिए जो है आपको अच्छे से वर्क करना है, उसके लिए आपको अच्छे से मेहनत करना होता है। तो डेढ़ सौ पोस्ट के लिए ग्यारह हज़ार कैंडिडेट्स हैं और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोस्ट है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ किस तरह से आपको मेहनत करना है, कितने क्वेश्चंस आपको जो है सॉल्व करना है। तो कुल टोटल 150 प्रश्न एग्जाम्स में पूछे जाएंगे, प्रत्येक प्रश्न आपके एक अंक के होते हैं। वन बाई फोर इसमें जो है माइनस मार्किंग, निगेटिव मार्किंग जो है देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, जितना ज़्यादा आप वर्क करोगे, जितना ज़्यादा आप हार्ड वर्क करोगे, उतना ही ज़्यादा आपके लिए बेस्ट होगा, उतना ही ज़्यादा आपके लिए जो है बेहतर होने वाला। मुझे हमेशा एक बात पर विश्वास होता है कि जब कोई चीज़ आसानी से मिल जाती है ना, उसके वैल्यू हमें समझ में नहीं आता। आप ऐसे काफ़ी स्टूडेंट होते हैं जिनको ये लगता है कि आ, सभी चीज़ें आसानी से मिल जाए, लेकिन नहीं, अगर सभी चीज़ें अगर आपको आसानी से मिल जाएगी ना तो उसकी वैल्यू आपको पता नहीं होता। जो बहुत मेहनत से, बहुत मुश्किल से, बहुत ज़्यादा ट्राई करने के बाद मिलता है, उसकी वैल्यू, उसका एहसास हमें पता चलता है। अगर हम बार बार कॉम्पिटिशन्स एग्जाम्स में हमें रिजेक्शंस का सामना करना पड़ रहा है, बार बार कॉम्पिटिशन्स एग्जाम्स में हम हमें फेलियर का सामना करना पड़ रहा है, बार बार कॉम्पिटिशन्स एग्जाम में हम फेल हो रहे हैं, उसके बाद तब जाकर अगर आ, हमारा कॉम्पिटिशन्स एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई होता है, उसकी जो एक अचीवमेंट होता है, वो जो सफलता होता है, उस सफलता के आगे सभी चीज़ें फीकी पड़ जाती है, क्योंकि आपने उसके लिए निरंतर मेहनत किया, आपने उसके लिए जो है निरंतर प्रयास किया। और निरंतर मेहनत करने से, निरंतर काम करने से, निरंतर हार्डवर्क करने से ही सफलता मिलती है। ऐसे थोड़ी नहीं कि आज मेहनत करोगे और कल कामयाबी मिल जाएगा, ये चीज़ें बिल्कुल नहीं है। निरंतर मेहनत करना ज़रूरी है, निरंतर जो है हार्डवर्क करना ज़रूरी है। और जितना ज़्यादा आप हार्डवर्क करोगे, जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, उतना ही ज़्यादा आप जो है ज़िंदगी में आगे बढ़ पाओगे, उतना ही ज़्यादा आपको आगे कामयाबी जो है मिल पाएगा। इसलिए अच्छे से मेहनत करो, अच्छे से हार्डवर्क करो, अच्छे से तैयारी करो और जितना ज़्यादा हो सके मेहनत करना। और मेहनत करने से आपको किसी ने रोका नहीं है, मेहनत करने से आपको किसी ने टोका नहीं है, इसलिए अच्छे से वर्क करना। मैं चाहता हूँ कि आप ऐसे हर एक स्टूडेंट अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ पाए, आप ऐसे हर एक स्टूडेंट आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हो। बस इसके लिए वर्क करना, इसके लिए हार्ड वर्क करना और जितना ज़्यादा आप हार्ड वर्क करोगे उतना ही ज़्यादा आपके लिए अच्छा होगा उतना ही ज़्यादा बेस्ट होगा, उतना ही ज़्यादा बेहतर रिजल्ट आप लोगों को जो है मिल पाएगा। इसलिए काम करना ज़रूरी है, मेहनत करना ज़रूरी है और बिना काम के जो है परिणाम के बारे में बिल्कुल मत सोचो। और अगर अगर आप अच्छे से काम करोगे, अगर आप अच्छे से वर्क करोगे तो आज नहीं तो कल आपको कामयाबी जो है मिलेगी ज़रूर। कामयाबी कहीं जाने वाला नहीं है, बस उसके लिए आपको मेहनत करते रहना है। मेहनत कीजिए, मैं वर्क वर्क एंड वर्क, जितना तुम्हारा मेहनत होगा कामयाबी भी उतना ही मिल पाएगा। सो कटअप की बात करें तो जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट को बताना चाहता हूँ, अगर आपका मार्क्स 115 से 125 के बीच में आएगा तो ही आपका सिलेक्शन होगा। वहीं ओबीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट की बात करें तो 110 से 115 अगर आता है तो सिलेक्शन हो जाएगा। एससी कैटेगरी वाले स्टूडेंट की अगर हम बात करें तो एससी कैटेगरी वाले स्टूडेंट का कटअप जो होगा वो आपका 105 से 110 नंबर के बीच में हो जाएगा। वहीं एसटी कैटेगरी वाले स्टूडेंट की अगर हम बात करें तो एसटी कैटेगरी वाले स्टूडेंट का आपका जो है पंचानवे से अगर हंड्रेड नंबर भी आ रहा है, बन रहा है आपका मार्क्स, आपका सिलेक्शन जो है हो जाएगा। तो बस अच्छे से मेहनत करना, अच्छे से वर्क करना, अच्छे से तैयारी करना, मेहनत अच्छे से कीजिए, तैयारी अच्छे से कीजिए और मेहनत इतनी खामोशी से कीजिए कि कामयाबी जो है शोर मचा दे। और बस मेहनत करते रहिए, तैयारी करते रहिए, सफलता का क्या है, आपको बस कंसिस्टेंट होकर मेहनत करना है, कंसिस्टेंसी को मेंटेन करना है, उसके बाद देखना आपको कामयाबी जो है ज़रूर मिलेगा। सो आई होप वीडियोस आप लोगों को अच्छा लगा हो। अगर वीडियोस अच्छा लगा हो, पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को भी ऑन करके रख लीजिए। एंड वीडियोस को जितना ज़्यादा हो सके अपने फैमिली में, दोस्तों में, रिश्तेदारों में वीडियोस को शेयर करना। सो थैंक यू. बस अपना ख्याल रखिए, कॉम्पिटिशन एग्जाम्स की जो है तैयारी करते रहिए। मिलते हैं किसी नए वीडियो में। धन्यवाद। सफलता ज़रूर मिलेगी, बस कोशिश करते रहिए, मेहनत करते रहिए।